गाइस सुप्रीम कोर्ट ने दिया आदेश, दस हजार करोड़ का भुगतान 20 मार्च से होगा चालू, निवेशकों का मिलेगा फंसा हुआ पैसा। सहारा इंडिया में अगर आपने भी निवेशक के तौर पर पैसा लगाया था और वो पैसा सालों से फंसा हुआ है तो केंद्र सरकार ने उसकी वापसी के रास्ते निकाल रही है। ये खबर सहारा में पैसे फंसे होने वाले लोगों के लिए सुकून भरी हो सकती है। सहारा इंडिया के रिफंड को लेकर केंद्र सरकार एक्शन में है। केंद्र सरकार की तरफ से कई बड़ी कार्रवाई भी की गई है। मार्केट रेगुलेटर सेबी ने सहारा ग्रुप की दो कंपनियों सुब्रत राव और तीन अन्य लोगों पर 12 करोड़ रुपए का भारी भरकम जुर्माना भी लगाया है। आपको बता दें कि सरकार ने ये जानकारी दी है कि सहारा इंडिया के निवेशकों को पैसा कब तक वापस मिल सकता है। केंद्र सरकार ने सहारा इंडिया के बारे में बताया कि अब तक सेबी सहारा के निवेशकों को इंटरेस्ट सहित कुल एक सौ अड़तीस दशमलव जीरो सात करोड़ रुपए की वापस कर पाया है। Sahara India real estate corporation limited ने दो सौ बत्तीस दशमलव आठ पाँच लाख निवेशकों से उन्नीस हज़ार चार सौ दशमलव आठ सात करोड़ रुपए और Sahara house investment corporation limited ने पचहत्तर दशमलव एक चार लाख निवेशकों से सौ अस्सी दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए एकत्रित किए, यानी अभी भी निवेशकों के करोड़ों रुपए फंसे हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है दस हजार करोड़ का भुगतान 20 मार्च से सभी निवेशकों के खाते में रिफंड कर दिया जाएगा जिनका सहारा में पैसा फंसा हुआ है। हम आपको बता दें, सहारा इंडिया ने निवेशकों की जमा की गई पच्चीस हज़ार सात सौ इक्यासी दशमलव तीन सात करोड़ की मूल राशि के बदले सेबी सहारा रिफंड खाते में पंद्रह हज़ार पाँच सौ तीन दशमलव छः नौ करोड़ रुपए जमा किए हैं। सूत्रों के अनुसार सेबी को इक्यासी दशमलव सात जीरो करोड़ रुपए की कुल मूल राशि के लिए तिरपन हज़ार छः सौ बयालीस ओरिजिनल बॉन्ड सर्टिफिकेट पासबुक से जुड़े उन्नीस हज़ार छः सौ चौवालीस आवेदन मिले हैं। सेबी ने एक सौ अड़तीस दशमलव जीरो सात करोड़ रुपए की कुल राशि अड़तालीस हज़ार तीन सौ छब्बीस ओरिजिनल बॉन्ड सर्टिफिकेट पासबुक वाले सत्तर हज़ार पाँच सौ छब्बीस एलिजिबल बॉन्ड होल्डर को रिफंड कर दिया है।